चलो एक्सरसाइज 5.2 हमें स्टार्ट करना था, ठीक है। एक्सरसाइज 5.2 के पहले एक बार फटाफट से हम लोग फॉर्मुलेस पूरे रिवाइज कर लेते हैं। अच्छा, वेटेड वेटेड एग्रीगेट मेथड में क्या होता है, क्वांटिटीज़ को बेस लिया जाता है, नॉर्मली क्वांटिटीज़ को ही बेस लिया जाता है, ठीक है। लास्पेयर्स ने सिर्फ और सिर्फ बेस ईयर की, मतलब लास्ट ईयर की क्वांटिटी, जो भी आपके पास लास्ट ईयर होगा ना, दो साल ही दिए रहेंगे, जो भी बेस ईयर होगा, जो भी लास्ट ईयर होगा, उसको उन्होंने बेस लिया, लास्ट ईयर की क्वांटिटी को उन्होंने बेस लिया। ये देखो यहाँ पे सिर्फ रिवीजन एकदम इसी तरह से फास्ट ट्रैक मोड पे करना। क्यू जीरो क्यू जीरो, पार्चेज ने प्रेजेंट ईयर की क्वांटिटी को बेस लिया, पार्चेज ने प्रेजेंट ईयर की क्वांटिटी को बेस लिया, ये लो रे भाई क्यू वन क्यू वन, ठीक है। डॉर्बिश बाउले बहुत ही सिंपल है, L plus P divided by two. Fishers बहुत सिंपल है, under root of L into P, under root of L into P, ये भी बहुत सिंपल है। मार्शल एजवर्थ ने क्या किया, इन्होंने बोला ना सिर्फ और सिर्फ लास्ट ईयर की क्वांटिटी नहीं, बेस ईयर की, करंट ईयर की भी क्वांटिटी नहीं, मतलब प्रेजेंट ईयर भी नहीं, लास्ट ईयर भी नहीं, मतलब लास्पेयर्स भी नहीं, पाचेज भी नहीं, हम दोनों का लेंगे, क्यू जीरो और क्यू वन दोनों का अरिथमेटिक मीन लेंगे। लेकिन यहाँ पे अभी अरिथमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन ये वर्ड हटा दो, सिर्फ Q zero plus Q one, ऊपर नीचे Q zero plus Q one को इन्होंने बेस लिया, ठीक है, इसको वेट लिया है। फिर वॉल्शमैन ने क्या किया है, under root of Q zero into Q one, under root of Q zero into Q one. बाकी सब सेम है, बाकी सारी चीज़ें सेम है, ये देखो ये बाकी सारी चीज़ें सेम है, P one P zero, P one P zero, ये देखो तुम्हारा P one P zero, P one P zero, हर एक जगह सारी चीज़ें सेम है, तो बिल्कुल भी चिंता करने वाली बात नहीं है। जो भी हम लोग ने हाईलाइटेड किया है बस इसी तरह से क्विकली सारे फॉर्मुलेज रिवाइज करना है, ठीक है। डन, फॉर्मुलेज का रिविजन हो गया। चलो फटाफट से बता दो, फॉर्मुलेज रिविजन हो गया, एनी डाउट्स? आज भी किसी को कोई डाउट है कि मैम ये वाला फॉर्मूला लर्न नहीं हो रहा है तो मुझे बता दो, बोलो, बढ़े आगे। चलो एक्सरसाइज 5.2, Laspeyres Paasche Dorbish Bowley Marshall Ellsworth price index number निकालना है आपको प्रॉब्लम नंबर वन और प्रॉब्लम टू में, ठीक है। मतलब question one question two exactly same है, क्वेश्चन वन कर लिया तो क्वेश्चन टू एग्जैक्टली सिमिलर है। ओके, ये रहा base year P zero Q one है ना। तो चलो आ जाओ यार, यहाँ पे लिख लेते हैं हम लोग। हम लोग बनाने कैसे वाले, कमोडिटी टेबल कैसे बनेगा हमारा, टेबल बनाएंगे प्रॉपरली।
टेबल में होगा कमोडिटी, क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व कर रहे हैं कमोडिटी। उसके बाद में कमोडिटी के बाद में पी ज़ीरो का एक कॉलम, क्यू ज़ीरो का एक कॉलम, पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो का एक कॉलम, ठीक है। फिर पी वन एक कॉलम, क्यू वन एक कॉलम, फिर पी वन क्यू वन का एक कॉलम। चलो फटाफट से एकदम नीटली बनाएंगे हम लोग हमारे नोटबुक में एवरीवन। ये जो दो कॉलम्स है पी ज़ीरो क्यू ज़ीरो और पी वन क्यू वन, इसको चाहो तो आप सबसे एंड में भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बीच में करना है बीच में कर लो, I did it in between ताकि एग्जाम में गलतियां नहीं होती है। अदरवाइज चार कॉलम्स अगर आप फाइंड आउट करोगे तो एग्जाम में मिस्टेक्स होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। ठीक है, बस अभी फ़िलहाल इतना पता है हमें, बाकी जितने कॉलम्स चाहिए उतने कॉलम हम लोग अकॉर्डिंगली फॉर्मूलेज के हिसाब से बढ़ाएंगे, ठीक है। चलो आ जाओ, ये लो, क्या बोल रहा है वो, कमोडिटी कितने हैं, commodity A B C D eight seven three two, eight seven three two, commodity A, commodity B, commodity C, commodity D. यहाँ पे भी लाइनिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। क्यू ज़ीरो कितना बोल रहे हैं, चलो ये लिख लिया हमने, कमोडिटी ए लिख लिया, प्राइस ये पी ज़ीरो लिख लिया, ठीक है। क्यू ज़ीरो लिखना है twenty ten thirty fifty, twenty ten thirty fifty, twenty ten thirty fifty, ठीक है, ये लिख लिया। फिर क्या लिखना बचा है, इलेवन ट्वेल्व फाइव फोर, ये है क्या, पी ज़ीरो है या क्या है, पी पी वन है, eleven twelve five four, twelve five four. और भाई क्यू ज़ीरो क्यू वन क्या है, fifteen ten twenty five thirty five, fifteen, ten, twenty five, thirty five. एक बार, एक बार मैथमेटिक्स है, लिखने से पहले ये चेक कर लियो कि आपने क्वेश्चन सही तरह से लिखा है या नहीं। मेजॉरिटी ऑफ द केसेस जब अपन घाई में होते हैं, एग्जाम मोमेंट रहता है, ठीक है, ऑलरेडी टेंशन कि मैम ये वाला चैप्टर रिवाइज नहीं हुआ, ये वाला पोर्शन पढ़ के नहीं हुआ है, बहुत सारे च-, मतलब मेजॉरिटी चांसेस होते हैं कि अपन कॉपी क्वेश्चन जो है ना इनकरेक्टली कॉपी करेंगे। तो एक बार फटाफट से मैं भी चेक कर लेती हूँ। Eight seven three to twenty ten, ठीक है, ओके, करेक्टली कॉपी किया, कोई दिक्कत नहीं। चलो अब, अब पी जीरो क्यू जीरो करना है। अच्छा रुको, पी जीरो क्यू जीरो भी क्यों करें ना अभी हम लोग, पहले देखते हैं हम लोग निकालना क्या क्या है। सबसे पहले क्या निकालना है, लास्पेयर्स निकालना है, पाचेज निकालना है, डीबी निकालना है, एमई निकालना है। ओके देखो यहाँ पे लास्पेयर्स, पाचेज, स्पेलिंग क्या है, स्पेलिंग एक बार देख के लिख लेना, ठीक है। लास्पेयर्स, पाचेज, उसके बाद में डीबी, डॉर्बिश बाउले, और last one is your ME, ठीक है, ओके। अब इसमें पी जीरो वन एल इसको इस तरह से डिनोट करते हैं, पी जीरो वन पी, ये क्या हो जाएगा, इसको कैसे डिनोट करोगे, पी जीरो वन डी बी, और इसको कैसे डिनोट करोगे, पी जीरो वन एम ई से डिनोट करोगे, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। ओके, अब लास्पेयर्स का बोलो एक बार जल्दी से, summation of P one upon summation, लिखो हाँ मेरे साथ साथ लिखो, P one upon summation of P zero into hundred होता था वो, यहाँ पे भी सेम चीज़ है, summation of P one upon summation of P zero into hundred होता था, यहाँ पे भी सेम चीज़ है, समेशन नहीं, यहाँ पे ये नहीं लिखते हैं, डीबी में क्या था, डीबी तो बहुत सिंपल था यार, ये एल और ये पी को प्लस करके डिवाइडेड बाय टू कर देना। और ये एम ई क्या था, एम ई क्या था, एम ई में ऐसा नहीं है, डीबी के बाद में फिशर्स था तो वो अंडर मतलब वो ज्योमेट्रिक मीन था, डीबी अरिथमेटिक मीन था। इसमें क्या हो जाएगा, सेम लिखोगे, summation of P one upon summation of P zero into करोगे ऊपर नीचे Q zero plus Q one, Q zero plus Q one से, ठीक है, डन। आगे अच्छा इंटू हंड्रेड लिखना मत भूलना। चलो आ जाओ, यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, पी जीरो लास्पेयर्स है ना, क्यू जीरो क्यू जीरो से इंटू कर देंगे, परचेज है क्यू वन क्यू वन से कर देंगे, बाकी तो सब कर ही लिया हमने। इंटू हंड्रेड है, इंटू हंड्रेड, इंटू हंड्रेड, ठीक है, इंटू हंड्रेड। ओके चलो सॉल्व करते हैं फटाफट से, फटाफट फटाफट से इंटू करो, मल्टीप्लाई करो इसको। पी जीरो क्यू जीरो को फिर जल्दी से मल्टीप्लाई करो, एट टू द सिक्सटीन, तो ये क्या हो जाएगा आपका one sixty, seventy, ninety, hundred, ठीक है, हंड्रेड। इसकी अगर टोटल करेंगे हम लोग, टोटल भी कर लो फटाफट से। अच्छा अब पी वन क्यू वन करना है जल्दी से, तो ये कैसे करोगे, फिफ्टीन इलेवन मल्टीप्लाई करो, फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन मतलब वन सिक्सटी फाइव, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव और थर्टी फाइव इंटू फोर, ये क्या हो जाएगा thirty five into four, this will be your one forty, ठीक है। अब ये बेसिक चीज़ें हमने कर ली। अभी लास्पेयर्स के लिए हमें कौन कौन से कॉलम चाहिए, पी वन क्यू जीरो चाहिए यार, पी वन और क्यू जीरो मतलब ये कॉलम और ये कॉलम को मल्टीप्लाई करना है, पी वन क्यू जीरो को मल्टीप्लाई करना है। चलो ठीक है, बनाओ एक बार पी वन क्यू जीरो का कॉलम बनाओ, पी वन क्यू जीरो का कॉलम बनेगा, इलेवन ट्वेंटी मल्टीप्लाई करना है तो ट्वेंटी ट्वेंटी प्लस कर लो, ये हो जाएगा टू ट्वेंटी, ओके टू ट्वेंटी, फिर ये दोनों वन ट्वेंटी, फिर ये और ये फाइव ज़ा फिफ्टीन, फोर ज़ा ट्वेंटी, ये हो गया। ऊपर का बना लिया पी वन क्यू जीरो, इसका समेशन करोगे तो आ जाएगा, और पी जीरो क्यू जीरो तो हमारे पास में ऑलरेडी है, मतलब हमारे पास में लास्पेयर्स की सारी चीज़ें हैं, ठीक है, मतलब हमारे पास में लास्पेयर्स की सारी चीज़ें हैं। ऑल राइट, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब परचेज में क्या क्या चीज़ें लगने वाली हैं आपको, परचेज में लगेगा पी वन क्यू वन, आपने ऑलरेडी कर लिया, पी जीरो क्यू वन, देखो ज़रा पी जीरो क्यू वन का कॉलम बना है क्या, नहीं नहीं नहीं, तो बना लो एक पी जीरो क्यू वन का एक कॉलम बनेगा, मतलब ये और ये पेंसिल से करना, ये जो भी हम लोग ऊपर कर रहे हैं ना ये पेंसिल से करना, ठीक है। पी जीरो क्यू वन का कॉलम बनेगा, वन ट्वेंटी, सेवेंटी, उसके बाद में ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री है ना, twenty five into three will be your seventy five, yes seventy five. और उसके बाद में थर्टी फाइव इंटू टू सेवेंटी। चलो फटाफट से एडिशन कर लो, सबकी एडिशन करो। जब आप एडिशन करोगे तो पी जीरो क्यू जीरो के कॉलम की टोटल आ रही है आपकी four twenty, P one Q one के कॉलम की आ रही है टोटल फाइव फिफ्टी, ठीक है। P one P one Q zero के कॉलम की टोटल आ रही है आपकी सिक्स नाइन्टी और पी जीरो क्यू वन की कॉलम आ रही है थ्री थर्टी फाइव। यहाँ तक हो गया। अब बहुत इजी है, बस ये एक बार टेबल बनाना और एक बार शांति से, मतलब इस चीज़ में अगर थोड़ा भी गलत हुआ ना, नीचे के पूरे आंसर्स गलत हो जाएंगे। एग्जामिनर आपका सिर्फ यही वाला फाइनल आंसर चेक करने वाला है। यहाँ पे जो तुम लोग फाइनल आंसर लिखोगे ना, एग्जामिनर को सिर्फ उससे मतलब है, वो ये नहीं देखेगा कि आपको फॉर्मूलेज आते थे, कोई सेंस नहीं है उसके लिए, कोई यूज़ नहीं है, ठीक है। चलो आ जाओ, now put the value, get the answer वाला पार्ट है। पी वन क्यू जीरो बोला तो ये रहा six ninety upon P zero Q zero बोला तो फोर ट्वेंटी इंटू हंड्रेड कर दो जल्दी से। Six ninety divided by four twenty into hundred करो, this will be coming to your one six four point two eight, ठीक है। फिर आता है पी वन क्यू वन, मतलब ये वाला कॉलम, इसका आएगा five fifty, P zero Q one, P zero Q one three thirty five into hundred, ये करो जल्दी से। Five fifty divided by three thirty five into hundred करेंगे हम लोग तो ये आएगा आपका कुछ one six four point one seven, ठीक है। अब डीबी निकालना बहुत ईजी है। ये जो आपने ऊपर जो सॉल्यूशन निकाल दिए है ना, ये जो सॉल्यूशन निकाले हैं <clears throat> इसी का ही एल प्लस पी करके डिवाइडेड बाय टू करना, तो ये हो जाएगा आपका one six four point two eight divided by two, so this will be coming your point two eight, मतलब ये वाला पार्ट प्लस ये one sixty four point one seven divided by two करोगे तो your solution will be one sixty four point two two, ठीक है। थोड़ा बहुत डेसिमल्स में थोड़ा बहुत चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा टू टू नाइन आ रहा है तो मैं इसे टू थ्री कर रही हूँ, ठीक है।
हम लोग राउंड ऑफ कर रहे हैं। नाउ अब बात आती है एमई की। एमई को सॉल्व करने के लिए भाई सबसे पहले तो इस फॉर्मूले को ही सॉल्व करना पड़ेगा फर्दर। ये फॉर्मूले को फर्दर कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, समेशन ऑफ पी वन, ये पी वन एक बार क्यू जीरो से इंटू होगा, फिर ये एक बार क्यू वन से इंटू होगा, ठीक है, बिकॉज इसका डायरेक्टली आंसर हमें नहीं पता, बट जब आप मल्टीप्लाई कर देते कर देते हो तो फिर उसका आंसर तो आपको पता है, P zero Q zero plus summation of P zero Q one. चलो जी आ जाओ, अब इसका आंसर क्या आ जाएगा। अब सॉल्यूशन देखो, समेशन P one Q zero का कहीं पे आपको आपने कॉलम बनाया, summation of P one Q zero, हाँ जी बनाया, ये देखो six ninety plus P one Q one का भी कॉलम बनाया है, ये आ रहा है फाइव फिफ्टी, ठीक है, होल अपॉन, अब क्या बोला वो पी जीरो क्यू जीरो, मतलब ये हो जाएगा आपका four twenty plus three thirty five. बस सिर्फ आपको सम करना है, टोटल करना है और इसको इंटू हंड्रेड कर दोगे तो ये आ जाएगा आपका कुछ one sixty four point two four, ठीक है। बस ये देखो इतना सा सॉल्यूशन है, फाइव मार्क्स के लिए क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम्स में। हुआ क्वेश्चन वन समझा, क्वेश्चन वन हुआ, बताओ, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है, ठीक है। Done with question number one everyone, ठीक है, ओके। चलो फिर बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर टू भी सिमिलर ही है, क्वेश्चन नंबर टू एग्जैक्टली सिमिलर है। प्रेजेंटेशन देख लो रे बाबा एक बार, इसको थोड़ा सा बोल्ड में किया है, ये टेबल से क्या क्या वैल्यूज निकली है वो हमने लिख दिया। कभी भी टेबल बनाओ ना तो ये चीज़ ज़रूर प्रेजेंट करना कि from the following table, from the above table, ऊपर के दिए हुए टेबल्स में हमने ये ये चीज़ें हमें कैलकुलेट किया। फिर लास्पियर्स, पाचेस, डॉर्बिश, डीबी, फिर एमी, बस बाकी सब तो सेम ही था, ठीक है। चलो टेक्स्ट बुक में आंसर्स गलत दिए हैं, अपना final solution is your correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू एग्जैक्टली सेम है, वापस से वही कॉलम बनेंगे, पी जीरो क्यू जीरो के, पी वन क्यू वन के, पी वन क्यू जीरो के और पी जीरो क्यू वन के। ये देखो ये P one Q zero को एक कॉलम बनाया आपने, और परचेज के लिए आपने P zero Q one का एक कॉलम बनाया, P zero Q one का आपने एक कॉलम बनाया, ठीक है, डन, एग्जैक्टली सेम है। चलो now move towards question number 3, calculate Walsh price index number. Walsh price index number क्या बोलता है? बहुत ही सिंपल सा पार्ट है यार ये भी। अ, अपन को पहले फॉर्मूला याद होना चाहिए। सबसे लास्ट वाली बात कर रहा है वो, मतलब क्यू जीरो क्यू वन का ज्योमेट्रिक मीन निकालने की बात कर रहा है, मतलब under root of Q zero Q one, under root of Q zero Q one. अगर ये वाला पार्ट ध्यान है तो बाकी सारी चीज़ें बहुत ईजी है। अच्छा, यहाँ पे फिर भी गलतियाँ होने के चांसेस है, मैं बताती हूँ आपको क्यों, कहाँ पे किस मोमेंट पे मैं बोल रही हूँ आपको गलतियाँ होने के चांसेस हैं। अब मुझे बताओ, आपको निकालना है summation of P one under root of Q zero Q one, ठीक है, ये निकालना है। तो मुझे एक बात बताओ, पहले तुम पी वन और क्यू जीरो को इंटू करोगे या फिर सबसे पहले क्या करोगे? ये फॉर्मूला आपको दिया हुआ है, वॉल्श का फॉर्मूला है, देखो summation P zero P one upon summation P zero तो एक जैसा ही है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Q zero Q one under root Q zero Q one, ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, सबसे पहले क्या कैलकुलेट करोगे? टेल मी गाइस, पहले क्या, किस, कौन सा कॉलम पहले बनेगा? जल्दी से, सबसे पहले कौन सा कॉलम बनेगा? थोड़ा सा ध्यान से देखोगे ना तो ये जो पी जीरो है इसका हमें कुछ नहीं करना है, ये जो क्यू जीरो है इसका हमें कुछ नहीं करना है, ये पी वन ये क्यू वन, ठीक है। यहाँ पे बेसिक जो अपने कॉलम बनते हैं वो नहीं बनेंगे, मतलब P zero Q zero P one Q one ये नहीं बनेगा। क्यों नहीं बनेगा? सबसे पहले आप क्या करोगे यहाँ पे पता है क्या? सबसे पहले आप क्यू जीरो और क्यू वन को मल्टीप्लाई करके उसका अंडर रूट निकालोगे। क्यू जीरो और क्यू वन को मल्टीप्लाई करके उसका अंडर रूट निकालोगे, मतलब सिक्सटीन इंटू नाइनटीन ये होता है आपका थ्री जीरो फोर, ठीक है। ये तीन सौ चार का ये हो गया आपका क्यू जीरो क्यू वन, एक कॉलम बनेगा क्यू जीरो क्यू वन का। अब एक कॉलम बनेगा इसके अंडर रूट का, थ्री जीरो फोर का अंडर रूट, तो ये आ जाएगा आपका क्यू जीरो क्यू वन, ये आएगा आपका कुछ सेवनटीन पॉइंट फोर थ्री। ठीक ऐसे ही सिक्सटीन इंटू फोर्टीन करोगे, यहाँ सॉल्यूशन लिखोगे, उसका अंडर रूट लोगे, सिर्फ एक ही पार्ट हुआ अभी तक। अब ये जो कॉलम आ रहा है ना आपका, इसको एक बार पी वन से मल्टीप्लाई कर दो, एक कॉलम बनेगा पी जीरो से मल्टीप्लाई करके। समझ में आ रहा है कैसे बोल रही हूँ? मतलब एक कॉलम बनेगा आपका this one multiplied by P one into ये जो आपने निकाला ना under root of Q zero Q one, ये कॉलम बनेगा। P zero under root of Q zero Q one, ये कॉलम बनेगा। इसकी समेशन लेनी है बस, इन समेशन को डिवाइड करना है, your answer will be there. Summation बोल रहा है इसका, समझ में आ रहा है? कॉलम्स कैसे बन रहे हैं ध्यान में आ रहा है क्या? चार कॉलम बन रहे हैं, एक Q zero into Q one का, एक under root of Q zero into Q one का, एक पी वन से मल्टीप्लाई करोगे फिर पी जीरो से मल्टीप्लाई करोगे। पहले ये बता दो मुझे, क्या आप लोगों को नंबर ऑफ कॉलम समझ में आए? तो फिर आगे बढ़ते हैं। टेल मी मैम, एक बार सॉल्यूशन भी दिखा दो यार। ये लो, ये P zero Q zero P one Q one, एक कॉलम बन रहा है आपका Q zero into Q one, मतलब इसको ये कॉलम और ये कॉलम को मल्टीप्लाई करना, sixteen into nineteen three zero four, sixteen fourteen two twenty four, twenty eight thirty two को मल्टीप्लाई करोगे this will be coming to your eight ninety six. इसका अंडर रूट लोगे, ये सॉल्यूशन आ रहा है। इस अंडर रूट को एक बार मल्टीप्लाई करना है पी जीरो से, एक बार मल्टीप्लाई करना है पी वन से। क्यों ऐसा कर रहे हैं? बिकॉज फॉर्मूला अगर ध्यान से देखोगे तो पहले ये कॉलम बनाना है, फिर इस कॉलम की समेशन लेंगे, पहले ये कॉलम बनाएंगे फिर इस कॉलम की समेशन लेंगे, तो ये हमारा फाइनल रिजल्ट है। समझ में आ रहा है? ठीक है। फिर यही कॉलम को, मतलब यही वाले कॉलम को एक बार आप पी जीरो से मल्टीप्लाई कर देना, फिर यही वाले कॉलम को पी वन से मल्टीप्लाई कर देना, ये हो गया आपका। बस लास्ट में इन दोनों को डिवाइड करोगे, मतलब three eighty one point five nine divided by your three ninety nine point zero two into hundred, तो आपका आंसर आ जाएगा कोई नाइन्टी फाइव पॉइंट सिक्स थ्री। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे। गाइस क्वेश्चन नंबर थ्री डन और नॉट, जल्दी जल्दी से बता दो। क्वेश्चन नंबर थ्री डन, थ्री समझा कैसे करना है? बेसिक्स है, बेसिक है, कुछ भी बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं है। बोलो समझ में आया एवरीवन? चलो क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन फोर भी वॉल्श है, ये भी वॉल्श है, सेम कॉलम बनेंगे वापस से। ठीक है, क्वेश्चन फोर भी वॉल्श मेथड है। मैम कहाँ दिया है? अरे टेक्स्ट बुक में देखोगे ना तो क्वेश्चन थ्री और फोर वॉल्श मेथड से है। वापस से क्यू जीरो क्यू वन, इसका अंडर रूट लेंगे, फिर पी वन को एक बार इससे मल्टीप्लाई करेंगे, सॉरी पी जीरो को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, पी वन को एक बार हम लोग वापस इससे मल्टीप्लाई करेंगे। ये दो कॉलम को सिर्फ डिवाइड करके इंटू करना है हमारे, इसलिए इस फॉर्मूले के हिसाब से। डन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका three five two one point seven five upon two seven one seven point six into hundred. ठीक है, बड़े आगे चलो। Now move towards your question number five. Question number five कुछ अच्छा सा क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है।
If L equal to 90, P equal to 40, DB निकालना है। अरे यार बहुत ही सिंपल है ना, लास्ट पे लास्पेयर्स दे दिया है, पाचेस दे दिया है, तो कितना सिंपल है। मतलब डीबी क्या होता है हमारा, डीबी का फॉर्मूला बोलो। अच्छा, जब डिनोट कर रहे हैं अपना थोड़ा सा प्रेजेंटेशन पे ध्यान देना, सिर्फ L plus P divided by two मत लिख कर आना। कैसे लिखोगे, P zero one L, P zero one मतलब प्राइस Index Number पाचेस का, इन दोनों को डिवाइडेड बाय टू करोगे। समझ में आ रहा है? इस तरह से प्रेजेंट नहीं करना, ये तो शॉर्टकट है अपने लर्न करने के लिए, ठीक है, अपन को क्विकली रिवाइंड होने के लिए शॉर्टकट है, बट आपने किस तरह से करना है, इस तरह से, ठीक है, प्रेजेंटेशन इस तरह से। चलो, लास्पेयर्स कितना दिया है, 90 दिया है क्वेश्चन में, परचेज दिया है 40, 40 डिवाइडेड बाय 2 कर लो फटाफट से, 130 divided by 2, this will be your 65। और उसके बाद में वो बोल रहे पी जीरो वन निकालना है फिशर्स का, एफ मतलब फिशर्स, फिशर्स में क्या था यार, डीबी के बाद में फिशर्स ही था ना, तो under root of L into P यही था, बट आपको ऐसे नहीं लिखना, आपको प्रेजेंट कैसे करना है, अंडर रूट ऑफ, एग्जैक्टली सही समझा, P zero one into L, ठीक है, फिर पी जीरो वन परचेज का, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और उसका अंडर रूट निकालना है। तो ये क्या हो जाएगा आपका 90 इंटू फोर्टी और इसका अब नाइन फोर थर्टी सिक्स, इसका अंडर रूट सिक्सटी, तो this will be your solution. Done, done with question number five. बड़े आगे क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ, बता दो फटाफट से। Question five done, tell me, question five समझ में आया कैसे करना है? ये सानिका, खुशी, महेश, तन्मय, बोलो जल्दी। बहुत सिंपल सा था, ऑलरेडी एल दे दिया है, पी दे दिया है, दोनों को डिवाइडेड बाय टू कर लो और अंडर रूट, फिर आपको फिशर्स निकालने बोला है तो under root of L into P कर लो, सिंपल सा पार्ट है, ठीक है, ओके। चलो बढ़ते क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। ये क्या बोल रहा है आपको, पी जीरो क्यू जीरो दे दिया है, पी जीरो क्यू वन दे दिया है, पी वन क्यू जीरो दे दिया है, पी वन क्यू वन दे दिया है, फाइंड लास्पेयर्स। एक मिनट रुको, मुझे ऐसे से तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा है बिकॉज कुछ भी चीज़ें माइंड में नहीं है। पहले फॉर्मूलेज लिखते हैं तो अच्छी तरह से अंडरस्टैंडिंग होगी। लास्पेयर्स क्या था हमारा, summation of P zero, P zero नहीं रे बाबा, पी वन। एक बात बोलो आपको अच्छी तरह से, कितने भी अच्छी तरह से आप पढ़ के जाते हो ना, सिली मिस्टेक्स होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। तो गाइस मेक श्योर कि ये जो सिली मिस्टेक्स है ना, बस ये चीज़ें अवॉइड करना, ठीक है। जैसे अभी देखो लिखते लिखते ऊपर पी जीरो हुआ, पूरा गलत हो जाएगा, इसलिए बार बार मैं इस तरह से लिख रही हूँ कि भाई ये फॉर्मूले में कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। P one upon P zero, ये तो अपना था बेसिक। लास्ट ईयर में लास्ट ईयर की क्वांटिटी को बेस लेने का।
पाचेज में प्रेजेंट ईयर की क्वांटिटी को बेस लेने का, डन। चलो इन टू हंड्रेड वो तो बोलने की बात नहीं है, ठीक है। हाँ, अब एल कितना था मुझे बताओ, देखो आपको ये दिया है क्या, पी वन क्यू जीरो देना ही चाहिए, बिकॉज हम लोग को, को उन्होंने टेबल नहीं दिया, डेटा तो नहीं दिया, मतलब देना ही चाहिए उन्होंने, ठीक है। ये रहा पी वन क्यू जीरो, मतलब थ्री फिफ्टी। वाओ मैम ऐसे क्वेश्चन आ गए तो ऐसे हमारी तो एग्जैक्टली अपॉन वन फोर्टी इंटू हंड्रेड, ठीक है। ये आ जाएगा आपका लास्पियर्स का, this will be coming to your two fifty. और पाचेस का कितना होगा, पाचेस में देखो ज़रा क्या है, पी वन क्यू वन मतलब ये फोर सिक्सटी, फोर सिक्सटी अपॉन क्या कर रहे हो, P one Q one, P one Q one, P one नहीं sorry P zero Q one, P zero Q one कहाँ पर है रे बाबा, दिख क्यों नहीं रहा है, ये रहा टू हंड्रेड इंटू हंड्रेड, ठीक है। तो your solution will be again two thirty. ये आ जाएगा आपका लास्पेयर्स। पाचेस डीबी का कैसे निकालोगे, DB two fifty plus two thirty divided by two. Directly इस तरह से मत करना, पहले जो मैंने आपको बताया कि प्रेजेंटेशन इस तरह से करना, ठीक है, ये करना। Directly L plus P divided by two नहीं चलेगा, क्या चलेगा, किस तरह से करोगे, P zero one index number of price index number Laspeyres का प्लस प्राइस Index Number पाचेस का, अब इन दोनों को डिवाइडेड बाय टू करो। फिर उसके बाद में ये ऊपर वाला स्टेप लिख देना। फिर उसके बाद में कौन सा स्टेप लिखना है, ये ऊपर वाला स्टेप कि भाई ये जब आप लास्पेयर की बात कर रहे हो तो ये आता है टू फिफ्टी, ये जो आता है ये आता है टू थर्टी डिवाइडेड बाय टू। समझ में आया? ओके। फिर बात आती है मार्शल एजवर्थ की। गाइस ये भी बहुत सिंपल है, यहाँ पे क्यू जीरो क्यू वन ऊपर नीचे क्यू जीरो क्यू वन है। चलो आ जाओ, ये भी एक बार देख लेते हैं। ये डायरेक्टली अगर ये फॉर्मूला होता है तो करो, अदरवाइज अपना फॉर्मूला बेस्ट है, ठीक है। समेशन पी वन अपॉन समे, बस एक स्टेप एक्स्ट्रा होगा, लेकिन फॉर्मूले में कभी कोई गलतियां नहीं होगी। इंटू हंड्रेड, ये था आपका फॉर्मूला। अब इसको एक्सपैंड कर लो, summation P one Q zero plus summation P one Q one upon summation P zero Q zero plus summation P zero Q one into hundred, ठीक है। अब अब क्वेश्चन में देखो ज़रा पी वन क्यू जीरो कहीं दिख रहा है आपको, पी वन क्यू जीरो ये रहा थ्री फिफ्टी, और उसके बाद में P one Q one four sixty, P zero Q zero कितना दिख रहा है आपको वन फोर्टी और two hundred, one forty plus two hundred into hundred. Done कर लेंगे खुद से, देख लो एग्जैक्टली सेम आ रहा है, ठीक है। Three fifty plus four sixty, one forty plus two hundred. Done with your question number six. Question number six आपके टेक्स्ट बुक में गलत है, we have modified the question to match with the solutions, ठीक है। सॉल्यूशन मैच करने के लिए क्वेश्चन को मॉडिफाई किया, तो एक बार ये क्वेश्चन लिख लो, क्वेश्चन करेक्टली कॉपी कर लो। सत्यम समझ में आया? क्वेश्चन गलत था आपका, रॉन्ग नहीं था डियर, ठीक है, ओके। चलो बढ़े आगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। अब अब फटाफट से करेंगे, बहुत सिंपल सिंपल है। लास्ट गिवन दैट, अच्छा दे दिया आपको लास्पेयर दे दिया, ये है लास्पेयर और डीबी का इंडेक्स नंबर ये है, फाइंड पाचेस। मैडम यार ये कैसे निकालेंगे? एल दे दिया है 160.32, एल नहीं बोलोगे, P zero one of L बोलेंगे, इस तरह से इज्जतदारी से रिप्रेजेंट करना। पी जीरो वन, वैसे ही तो शॉर्टकट लिख रहे हो यार, उसमें और कितना शॉर्टकट, ठीक है, इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग, ठीक है। ये दोनों दे दिया आपको और निकालने बोला है उन्होंने P zero one of P, पाचेस का कितना। अब हमें ये पता है ऑलरेडी कि ये जो है ना, ये डीबी जो है ना, ये जो डीबी है पी जीरो वन डीबी क्या होता है, P zero one of L plus P zero one of P whole divided by two. Clear? अब ये दे दिया है, ये दे दिया है, सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लाई करना है और ये फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड करना है यहाँ पे आपको? ये फाइंड आउट करना है, निकाल लेंगे इजीली। ये देखो, ये दिख रहा है, the solution will be 168.04, ठीक है। चलो बढ़ो आगे। क्वेश्चन नंबर एट क्या बोल रहा है? गिवन दैट आपको पी जीरो क्यू जीरो दिया है, पी जीरो क्यू वन दिया है, ये दे दिया, ठीक है। Marshall Edgeworth price index number भी दे दिया है 150, आपको लास्पेयर निकालना है। यार मार्शल दे दिया है, लास्पेयर निकालना है। Mark this question as important, important mark करो, एग्जाम में एक बार देख कर जाना, एक बार देख कर जाना। आपको उन्होंने मार्शल बोला है ना, पहले उतना तो लिखो। मार्शल का फॉर्मूला क्या था आपका? पी वन पी जीरो में ऊपर नीचे Q zero Q zero plus Q one multiply होता है, ठीक है, ये था आपका फॉर्मूला। अब इसको थोड़ा सा अच्छी तरह से लिखेंगे अगर हम लोग, तो ये हो जाएगा आपका summation P one Q zero plus summation of P one Q one upon Summation of P zero Q zero plus summation of P zero Q one into hundred, ये है। अब देख लो क्या क्या डिटेल दिया है, वो पुट करो और वैल्यू निकालो। अच्छा, ये जो है ये फॉर्मूला किसका है, P zero one of M dash E, Marshall Edgeworth का। और मार्शल एजवर्थ का आपको ऑलरेडी दे दिया है 150, मतलब ये जो है ये आपको दे दिया है 150, ठीक है जी। पी जीरो क्यू जीरो दिख रहा है कहीं पे? हाँ दिख रहा है, ये इधर नीचे में दिख रहा है, ये देखो कितना दिया है उन्होंने, 220। ये पी जीरो क्यू वन दिख रहा है क्या कहीं पे? पी जीरो क्यू वन ये भी नीचे दिख रहा है, ये देखो प्लस थ्री एटी। ये पी वन क्यू जीरो दिख रहा है क्या? पी वन और क्यू जीरो, पी वन नहीं दिख रहा है, ओ तेरी नहीं दिख रहा है, तो एज इट इज लिख दो पी वन क्यू जीरो। अच्छा पी वन क्यू वन दिख रहा है क्या? यस, थ्री फिफ्टी इंटू हंड्रेड। यहाँ से इस इक्वेशन से सबसे पहले इसको सॉल्व करके ये निकालो, ठीक है, सबसे पहले ये निकालो, क्रॉस मल्टीप्लाई करो और ये निकालो। कैसे निकालोगे? टू ट्वेंटी प्लस थ्री एटी करो, कितना हो रहा है? टू ट्वेंटी प्लस थ्री एटी करो, कितना हो रहा है? This will be your six hundred. तो वन फिफ्टी इंटू सिक्स हंड्रेड करोगे, ये जो हंड्रेड है ये इधर चला जाएगा, अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, summation of P one Q zero plus three fifty, इस तरह से एक इक्वेशन बनेगा। ये जीरोस तो कट गए, ठीक है। फिफ्टीन सिक्स नाइन्टी, तो ये कुछ नाइन हंड्रेड हो जाएगा, माइनस कर दो three fifty equal to summation P one upon Q zero. बहुत ज़्यादा टेक्निकल नहीं है, सिंपल सा पार्ट है वो, कर लो। Your solution will be one five fifty, five fifty आ जाएगा समेशन पी वन क्यू जीरो, ठीक है। ये हमने फाइंड आउट कर लिया, ये वाला वैल्यू फाइंड कर लिया। अब क्या निकालना है? अब लास्पेयर्स निकालना है। लास्पेयर्स का फॉर्मूला बता दो मुझे जल्दी से, लास्पेयर्स का फॉर्मूला बताओ। लास्पेयर्स पी जीरो वन एल निकालने बोला, मतलब summation P one upon summation P zero, और लास्पेयर है तो लास्ट ईयर की क्वांटिटी। ये बार बार रिपीट करो, गलतियां नहीं होगी, रट्टा मत मारना। एक्चुअली रट्टा मरवा दिया आपको शॉर्टकट करके, ठीक है। समेशन पी वन क्यू जीरो, अभी देखो पी वन क्यू जीरो कहीं दिख रहा है क्या? ये आ गया आपका पी वन क्यू जीरो, समझ में आ रहा है? और पी जीरो क्यू जीरो आपको ऑलरेडी क्वेश्चन में दे दिया है, टू ट्वेंटी इंटू हंड्रेड करो, this will be your answer. Done, done with your question number two fifty आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट डन, बता दो फटाफट से। क्वेश्चन एट समझ में आया every one of you? Yes, hi Darshana, Arman, समझ में आ रहा है क्वेश्चन नंबर एट कैसे किया हमने?
सानिका बोलो जल्दी से, महेश समझ में आया? बहुत सिंपल था पार्ट था। एक दिया है, एम ई दे दिया है, तो एम ई से जो मिसिंग फिगर है वो निकालो, वो लास्पेयर्स में यूज होने वाला है, ठीक है। सिर्फ कैलकुलेशन पार्ट है। अगर आप देखोगे ना, जो पार्ट बी वाली जो बुक है ना, वो एग्जैक्टली कैलकुलेशन पार्ट है, ठीक है। चलो और बढ़ते हैं आगे। Question number 9, find x. X find करनी है इन द फॉलोइंग टेबल। ये जो टेबल है ना, इसमें एक्स फाइंड करना है। If Laspeyres and Paasche's are equal, okay, Laspeyres और जो पाचेज है वो इक्वल है, तो मतलब जो दोनों के इंडेक्स नंबर इक्वल रहेंगे, ठीक है। कैसे फाइंड आउट करेंगे, कैसे फाइंड आउट करोगे <clears throat> बोलो? नहीं समझ रहा है कुछ भी देख के, तो जितना आता है वो तो कर लो। आपको इतना पता है, आपको लास्पेयर्स और पाचेज इक्वल बोलने का हिंट कर दिया उन्होंने, मतलब लास्पेयर्स के लिए P1 P0 में Q0 Q0, ठीक है, और पाचेज के लिए P1 अपॉन P0 जो फॉर्मूला है उसमें Q1 Q1। ये कॉलम्स, ये चार कॉलम आपको लगने वाले हैं। ये चार कॉलम की पहले टोटल तो निकाल लो, फिर दोनों जो आएंगे ना उन दोनों को इक्वेट कर देना, उन दोनों को इक्वेट कर देना, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलो आ जाओ, बनाओ फटाफट से। कैसे करोगे आप इस क्वेश्चन को? एक कॉलम बनाओगे आप यहाँ पे, पहले यहाँ लिख लो P0 Q0 P1 Q1। आप एक कॉलम बनाओगे, यहीं पे बनाते हैं हम लोग, एक काम करते हैं, ये जो चारों कॉलम है ना यहीं पे बनाते हैं, ठीक है, आपको भी समझ में आएगा। एक कॉलम बनाते हैं हम लोग P0 Q0 का, एक कॉलम बनाते हैं P1 Q1 का, एक कॉलम बनाते हैं, देखो ये नीचे नीचे और ये ऊपर वाले तो हो गए, ठीक है। ये P1 Q0 ले लो, P1 Q0 ले लो, और यहाँ का ये वाला पार्ट ले लो, P0 Q1 ले लो। ये कॉलम्स फटाफट से बनाओ, बहुत सिंपल था पार्ट है, हिंट दे दिया है उन्होंने आपको, ठीक है। तो कैसे करेंगे हम लोग, P0 Q0, P0 Q0 मतलब ये इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है डायरेक्टली, तो ये आ जाएगा आपका 20, 5 टू द 10, P1 Q1, और ये हो जाएगा आपका 2x, ठीक है। अब P1 Q0, P1 Q0, ध्यान से 10 टू द 20 और 5x। अब P0 की बात कर रहा है, मतलब ये स्टार मार्क, और Q1 की बात कर रहा है, ठीक है जी, 2 5, दोनों को अंडरलाइन कर लो, गलतियां नहीं होनी चाहिए इसलिए, ठीक है। जब क्वेश्चन पेपर हाथ में रहेगा तो इजी रहेगा, राइट। आपके सामने क्वेश्चन पेपर है, देन आप चीज़ें छुपा के आप लास्ट कॉलम को कर सकते हो, बट अभी फाइव टू ज़ा टेन एंड ये टू और ये टू फोर हो जाएगा। चलो टोटल करो फटाफट से। ये हो जाएगा आपका थर्टी, ये हो जाएगा आपका टेन प्लस टू एक्स, ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी प्लस फाइव एक्स, ये हो जाएगा आपका फोर्टीन। चलो चेकआउट कर लो एक बार। Thirty, twenty plus five x, fourteen, twenty plus two x, done. अब क्या करना है, अब कुछ भी नहीं रे बाबा, बस ये फॉर्मूले में पुट करो, अपना दिमाग लगाना ही नहीं है, कुछ नहीं है, बहुत सिंपल सा पार्ट है। अब ग्रीन कलर लेते हैं हम लोग, लास्पेयर्स, ठीक है। यहाँ पे बताओगे आप अच्छी तरह से प्रेजेंट करो के बताओगे कि लास्पेयर्स क्या है। P one summation of P one Q zero upon summation of P zero Q zero, ठीक है। अब ये जो पार्ट है ये पी वन क्यू ज़ीरो मतलब twenty plus five x upon P zero Q zero मतलब ये थर्टी, और पाचेस क्या हो जाएगा पी वन क्यू वन मतलब ये हो जाएगा पाचेस P zero one P equal to, ये फॉर्मूला आप लिख लेना खुद से, ठीक है, लिख देती हूँ मैं, चलो P one Q one upon, अब फॉर्मूलेज लर्न हो गए होंगे ना गाइस, अब फॉर्मूलेज लर्न हो गए होंगे ना, क्या बोलते हो, ten plus two x upon ये हो जाएगा आपका फोर्टीन। इन दोनों को इक्वेट कर दो, इक्वल कर दो, सॉल्यूशन निकाल दो, एक्स की वैल्यू फाइंड कर लो, सिंपल सा पार्ट है। लिखना since it is given in the question कि Laspeyres and Paasche's index numbers are equal, since they are equal therefore therefore ten plus two x is equal to fourteen. अब इसे सॉल्व करो, x की वैल्यू फाइंड आउट करो, ठीक है। सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है, कुछ भी नहीं है। Twenty plus five x into fourteen करो, इसको इधर लेके जाओ, थर्टी इंटू हो जाएगा आपका टेन प्लस टू एक्स से, ठीक है। मल्टीप्लाई करो, सॉल्व करो, तो आपका सॉल्यूशन आ जाएगा कुछ, ये देखो हम लोग डायरेक्टली ये स्टेप पे पहुंच गए। ये जब आप इसको सॉल्व करोगे your solution will be x is equal to two. Done, done with your question number nine. Tell me guys. Yes exactly, Darshana ने सॉल्यूशन निकाल लिया, very good. Done question number nine. Any doubts in your question number nine? Tell me. क्या किसी भी बच्चे को क्वेश्चन नंबर नाइन में कोई भी डाउट है क्या, या question one to question number nine में कोई भी डाउट है क्या? बहुत सिंपल सा पार्ट है ना यार, इससे सिंपल और क्या चाहिए। मैंने बोला था ना सिर्फ फॉर्मूले लर्न होना चाहिए, बाकी सब बहुत ईजी है, ठीक है। चलो आ जाओ यार, क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन भी फटाफट से फिनिश कर लेते हैं। अगर लास्पेयर का index number is four times of Paasche's, मतलब पी जीरो वन, ठीक है, of L is four times of Paasche's, मतलब क्या मैं ऐसे लिख दूं, मुझे ना अभी आप लोग बताओगे विच वन इज करेक्ट, ये वाला करेक्ट है या into four is equal to P zero one. लो कंफ्यूज किया है जानबूझ के, मुझे बताओ ये वाला करेक्ट है या ये वाला। आंसर्स मत देखो, आंसर्स मत देखो, अब बताओ फर्स्ट वन और सेकंड वन, फर्स्ट वन और सेकंड वन, गाइस एवरीवन जल्दी जल्दी, एक मिनट क्वेश्चन रीड आउट करो, आंसर्स नहीं आ रहे हैं आप लोगों के। लास्पेयर का प्राइस इंडेक्स नंबर इज, इज बोला तो equal to four times of Paasche's, मतलब four P, L is equal to four P. First वाला ही करेक्ट है, समझ में आ रहा है? फर्स्ट लाइन को देख के इंटरप्रिटेशन आ जाना चाहिए, कौन सी लाइन को, ये फर्स्ट लाइन को देख के इंटरप्रिटेशन आ जाना चाहिए गाइस। ये इज मतलब equal to four times of Paasche's, ठीक है। Laspeyres is equal to four times of Paasche's. ये आप इस तरह से रफ में लिखोगे, बट एग्जैक्टली आप टेक्स्ट बुक में इस तरह से लिखोगे, ठीक है। पी जीरो वन लिखना मत भूलना, तो ये तो सरासर गलत है, ठीक है। चलो यार, इतनी बड़ी हिंट दे दी उन्होंने आपको, जैसे लास्ट क्वेश्चन में उन्होंने आपको इक्वल टू इक्वल टू करके दे दिया था, इस क्वेश्चन में उन्होंने आपको इतनी बड़ी हिंट दे दी है, और क्या चाहिए। देन फाइंड, अगर ये दोनों इक्वल है तो आप फाइंड करो relation between DB and Fisher's, इन दोनों के बीच का रिलेशन फाइंड आउट करो। ये आपको करना है, ट्राई करना है, होमवर्क है गाइस। और मैंने आपको मेन जो पार्ट था वो बता दिया, ठीक है, जहाँ पे कंफ्यूजन होता है। अब क्वेश्चन नंबर इलेवन है, डीबी और फिशर्स है फाइव फोर, ठीक है, रिस्पेक्टिवली, मतलब डीबी जो है वो फाइव है, फिशर्स जो है वो फोर है। फाइंड एल एन पी, ये भी क्वेश्चन आपको खुद से सॉल्व करना है, गलतियां करो फिर सॉल्यूशन बताऊंगी मैं, ठीक है। एक बार सॉल्यूशन देख लो, एट टू, ठीक है, एंड ऊपर वाले का भी देख लो, ये आएगा, ठीक है। मैंने आपको सॉल्यूशन बता दिया। क्वेश्चन नंबर टेन और इलेवन आपने सॉल्व करना है, तभी करेंगे। And mark this question as very very important, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। मार्क करो, खुद से सॉल्व करो, ऑल राइट। फिर हम लोग कल आगे बढ़ जाएंगे कॉस्ट ऑफ लिविंग इंडेक्स में, बस ज़्यादा कुछ है ही नहीं, ख़त्म, ठीक है। एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री है and then finish, all right. चलो गाइस, तो तब तक के लिए अलविदा, मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। क्वेश्चन टेन इलेवन कंपलसरी सॉल्व करो, कंपलसरी गलतियां करो, I will be there to correct you tomorrow, ठीक है। चलो bye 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 everyone, take care, bye bye.